Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 7th History का चैप्टर। आपके इस बुक का लास्ट चैप्टर जो है eighteenth-Century Political Formations, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और जेन्युइनली इस बारे में इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सच में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। class 7th की History आपकी कंप्लीट हो रही है, अब नेक्स्ट क्लास में आप क्लास 8th की History पढ़ने वाले हो। class 7th की History जहां खत्म हो रही है वहां पे मिडिवल History खत्म हो रही है। समझ पा रहे हो इस चीज को? आपने सिक्स्थ में क्या पढ़ा था? एंशिएंट History. 7th में आपने मिडिवल History पढ़ा। अब 7th के बाद अब 8th में आप मॉडर्न History या कॉलोनियल History जिसे कहा जाता है वो पढ़ने वाले हो। तो ये जो चैप्टर है ना, इस चैप्टर को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। क्यों? क्योंकि ये लिंक का काम करने वाला है। लूप समझते हो? जैसे ये इस तरफ एक पूरा का पूरा, अ, ब्लॉक है, इस तरफ एक पूरा का पूरा ब्लॉक है और बीच में एक लूप है, तो जो दोनों ब्लॉक को जोड़े हुए है वो लूप का काम ये चैप्टर करने वाला है। और उस चैप्टर में भी ये जो स्पेसिफिक वीडियो है, इंट्रोडक्शन वीडियो जो है, लोग इसे स्किप कर जाते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपसे कहूंगा पर्सनली क्या कि इस वीडियो में मैं आपको आत्मा बताने वाला हूं। किसकी आत्मा? डरना मत, इस पूरे चैप्टर की आत्मा, मिडिवल और मॉडर्न History को कैसे लिंक करना है, उस चीज की जो एसेंस है, जो सोल है, वो समझाने वाला हूं, क्रक्स है वो समझाने वाला हूं। सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो ये है, ठीक है। इसे पूरा समझना, अच्छे से समझना। सबसे पहले अगर आप हेडिंग देखते हो, हेडिंग क्या है? Try to understand the heading. Heading क्या है देखो, eighteenth-Century Political Formations. Eighteenth-Century Political Formations. Century, eighteenth century मतलब क्या हो गया? eighteenth century मतलब आप जैसे देखोगे तो 1700 से 1800 का ये जो टाइम पीरियड रहा, ठीक है। जैसे हम क्या कहते हैं कि we are living in twenty first century, इक्कीसवीं शताब्दी में रह रहे हैं हम। 21वीं शताब्दी मतलब 2100 आने वाला है ना, तो 2000 से 2100 तक को ट्वेंटी फर्स्ट, तो एक पीछे बोलते हैं, तो eighteenth century बोल रहे हैं मतलब 1800 से 100 साल के पहले वाला जो टाइम पीरियड रहा वो eighteenth century कहलाएगी, ठीक है। ये सेंचुरी पढ़ना आते आना चाहिए। अब ये, ये वाला जो टाइम पीरियड है पूरा, इस टाइम पीरियड को आप पढ़ोगे तो ये जो टाइम पीरियड है ना, इसमें क्या लिखा गया है? eighteenth-Century Political Formations. अगर इस फॉर्मेशन की जगह चैप्टर में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, रिफॉर्मेशन, रिफॉर्मेशन सही शब्द नहीं रहेगा, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन रहता तो भी बहुत अप्रोप्रिएट हेडिंग जम जाती। ट्रांसफॉर्मेशन मतलब क्या है? ये जो 100 साल रहे ना, इसमें मिडिवल से मॉडर्न आप हो गए, ठीक है। इस, इस टाइम पीरियड में जो रूलर्स थे वो इंडिजीनियस से फॉरेन रूलर्स हो गए, मतलब मुगल, दिल्ली सुल्तान्स या फिर अर्ली मिडिवल रूलर्स जिनके बारे में आपने पूरी History में पढ़ा 7th क्लास की, वो जैसे भी थे वो इंडिया, इंडियनाइज्ड हो गए थे, बाहर से भी आए थे वो इंडियनाइज्ड हो गए थे। लेकिन अब eighteenth century में जो पॉलिटिकल, अ, फॉर्मेशन होगा, जो पॉलिटिकल चेंज देखने को मिलेगा, और अब जो रूलर्स आएंगे तो वो इंडियनाइज नहीं हो पाएंगे कभी भी। कौन आएगा? ब्रिटिश आएंगे ना। तो ब्रिटिश क्या है, वो हमेशा ही फॉरेन रहेंगे, वो यहां से लूट के ही गए हैं। ये लोग जो आए थे मुगल्स वगैरह, ठीक है, या फिर दिल्ली सुल्तान जो थे, उसके बाद में जो फॉरेन अटैकर्स थे उन्होंने भी लूटपाट मचाई है। लेकिन जो हिस्टोरियंस हैं वो हिस्टोरियंस फॉरेन मतलब ब्रिटिश जो थे, ब्रिटिश रूलर्स, उन्हें अलग ही नजरों से देखते हैं, ठीक, ये हो गया। अब देखो तो ये वाले टाइम पीरियड के बारे में हम पूरा पढ़ने वाले हैं। हेडिंग से आपको क्या समझ में आया कि एटीन सेंचुरी में क्या-क्या पॉलिटिकल फॉर्मेशन हुए, क्या-क्या चेंजेस आए, वो सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी। अभी आपके सामने दो मैप हैं, ठीक है। अब ये दो मैप है, दोनों मैप को बहुत अच्छे से देखो और समझो, ठीक है, आपकी बुक में भी है। तो आप क्या देखेंगे, मैप जैसे बता रहे हैं तो external boundary of Mughal empire 1700, 1700 के टाइम पीरियड में मुगल एम्पायर कितना बड़ा था, तो सबसे ज्यादा पीक पे था मुगल एम्पायर 1707 तक। 1707 क्यों बोल रहा हूं, तो अगर आपको ध्यान हो तो 1658 से 1707 किसने रूल करा इस टाइम पीरियड में, इस पूरे टाइम पीरियड में अगर रूल किया है तो वो औरंगजेब ने किया है। लास्ट पावरफुल, अ, मुगल रूलर कह सकते हैं आप उसे, ठीक है। अब जरा आपको क्या करना है, ये जो चैप्टर है ना, इस चैप्टर के बीच में चैप्टर 4 को घुसा दो थोड़ा सा, ठीक है। चैप्टर 4 को क्यों आपको कनेक्ट करना है, चैप्टर 4 जो आपने मुगल एम्पायर पढ़ा था, तो मैंने मुगल एम्पायर में आपको क्या-क्या चीजें बताई थी। मुगल एम्पायर में मैंने आपको कॉम्प्रिहेंसिवली समझाया था कि किस तरह से मुगल रूल जो था उसका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या था, तो हमने सारे रूलर्स के बारे में देख लिया था। रूलर्स में हमने लास्ट कहां तक पढ़ा था, ध्यान है आपको, 1707 तक पढ़ा था, मतलब औरंगजेब की डेथ तक पढ़ा था हमने, जो एक एक मुगल एम्परर को पढ़ा था, तो Aurangzeb was the last. Babur से स्टार्ट करके हमने, ठीक है, बाबर, हुमायूं, अकबर, इस तरह से पूरा पढ़ते हुए औरंगजेब तक पढ़ा था, ठीक है। अब आपको एक चीज मैं बताता हूं कि 1857, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी में चले गए, मतलब मैं एटीन सेंचुरी के और आगे जा रहा हूं। 1857 वाली जो डेट है, 1857 में क्या होता है, रिवॉल्ट होता है। देखो 7th क्लास वाले जो बच्चे हैं ना, वो इन सारी चीजों को इस, इसलिए पढ़े क्योंकि मैं बता रहा हूं, क्योंकि आप जब 8th में जाओगे ना तो 8th की हिस्ट्री आप कनेक्ट कर पाओगे। जब भी आप 8th में पढ़ोगे ना ये वाली सारी चीजें, तो आपको याद जरूर आएगी मेरी कि हाँ सर आपने समझाया था, आप कनेक्ट करने में आसानी हो रही है। जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तुम्हारे पास में कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, तुम्हें तो पढ़ना ही इस तरह से सारी चीजें कनेक्ट करके, क्लियर है। तो अब देखो क्या है, 1857 में फॉर्मली मुगल एम्पायर खत्म होता है देश से, ठीक है। 1857 में जो रिवॉल्ट होता है, ठीक, आप पढ़ोगे इसे क्लास 8th में, तो 1857 का जो रिवॉल्ट होता है जिसमें हमारे इंडिया के जो बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप्स थे वो रिवॉल्ट कर देते हैं ब्रिटिश एम्पायर के अगेंस्ट में। तो उस रिवॉल्ट के बाद में क्या होता है, ब्रिटिश रूलर्स जो रहते हैं, ब्रिटिश अथॉरिटीज जो रहती है, तो फॉर्मली जो मुगल एम्पायर रहते हैं बहादुर शाह, ठीक है, तो बहादुर शाह को क्या कर देते हैं, वो हटा देते हैं पोजीशन से, बोलते हैं कि आज से कोई प्रिंस नहीं बनेगा, ठीक है, मतलब आज से कोई मुगल एम्परर नहीं बनेगा, सारी चीजें खत्म हो गई है, मतलब आप प्रिंस की तरह कहलाओगे, आप कभी भी एम्परर नहीं बनोगे अब आने वाले जो मुगल रूलर्स होंगे, ठीक है। तो फॉर्मली मुगल एम्पायर को 1857 के बाद में हटा दिया गया था। तो अगर हम देखें तो मुगल एम्पायर का पतन या फिर उसे खत्म कब किया गया, 1857 में। लेकिन आपने चैप्टर 4 में तो सिर्फ 1707 औरंगजेब तक ही पढ़ा है, तो उसके पीछे कारण है क्योंकि औरंगजेब ही लास्ट पावरफुल मुगल रूलर था। उसके बाद जो मुगल रूलर्स आए तो वो किस तरह के थे, वो हल्के दुबले पतले थे, मतलब ज्यादा कुछ अचीव नहीं कर पाए। और ये जो एम्पायर आपको इतना बड़ा दिख रहा है ना, तो एम्पायर फिर बड़ा नहीं हुआ, क्या होता चले गया, छोटा होते चले गया, सिकुड़ते चले गया और लास्ट में दिल्ली तक ही रह जाएगा वो। तो इस तरह से क्या है, ये आपको कहानी समझना है कि एटीन सेंचुरी में ये पूरी चीजें हो रही है। जैसे आप देखोगे एटीन सेंचुरी स्टार्ट ही हो रही है 1707, औरंगजेब की डेथ के बाद में धीरे-धीरे एम्पायर अलग-अलग हो गए। कौन-कौन से एम्पायर अलग हुए, मतलब कौन-कौन से स्टेट्स, ये जो, आ, अब ये पूरा मुगल एम्पायर देख रहे हो तो इसमें से जैसे बंगाल हो गया, लखनऊ, ये अवध वाली जो प्रोविंस हो जाएगी, ठीक है, फिर आप देख लोगे हैदराबाद, मराठास। तो इस तरह से आप अभी चैप्टर में यही सब्सिक्वेंटली पढ़ोगे कि ये सारे जो अलग-अलग, अ, प्रोविंसेस थे, जो अलग-अलग सूबास थे किसके, मुगल एम्पायर में, वो अलग हो जाएंगे। तो पॉलिटिकल फॉर्मेशन हो रहा है Eighteenth-Century में, ठीक है, ये सारी चीजें आपको पढ़ना है। तो स्टेट फॉर्मेशन इन Eighteenth-Century, ये मैप आपको वो चीजें बताता है कि किस तरह से Eighteenth-Century में, ठीक है, मुगल एम्पायर के डिक्लाइन के साथ साथ दूसरे और स्टेट्स बनने लगे। तो उसमें हैदराबाद के बारे में पढ़ोगे आप, मराठास के बारे में पढ़ोगे, लखनऊ के बारे में, बंगाल के, मतलब लखनऊ इन द सेंस ये जो अवध स्टेट बनेगा उसके बारे में पढ़ोगे, ठीक है, सिख के बारे में पढ़ोगे, जाट्स के बारे में पढ़ोगे, वतन जागीर ऑफ राजपूत उनके बारे में पढ़ोगे कि किस तरह से मुगल एम्पायर से लोग निकलते चले गए बाहर, ठीक है, अपने इंडिपेंडेंट स्टेट्स फॉर्म हो गए। उस चीज को आप पढ़ने वाले हो, समझने वाले हो। या आया समझ में? अब आगे अगर इधर देखते हो आप तो यहां पे जैसे आप देख रहे हो तो ये क्या है, ये बता रहे हैं territory under British control mid Eighteenth-Century। Mid Eighteenth-Century क्या चीज है, एक और चीज कनेक्ट करो, ठीक है, 7th क्लास में, लेकिन फिर भी ध्यान रखो इस चीज को। क्या होता है, जो पहली फॉर्मल बैटल लड़ते हैं, कौन, पहली फॉर्मल बैटल जो ब्रिटिश लड़ते हैं इंडिया में, वो कब लड़ते हैं, वो लड़ते हैं 1757 में बैटल ऑफ प्लासी, ठीक, ध्यान रखना इस चीज को। बैटल ऑफ प्लासी मतलब क्या हो गया, मिड, अ, Eighteenth-Century आ गई 1857, ठीक है। अब ये मिड Eighteenth-Century जो है ना, तो यहां से वो लड़ाई लड़े, लड़ाई लड़ने के बाद जीतते हैं कौन, अ, क्या कहते हैं, ब्रिटिश। जो ब्रिटिश लड़ाई लड़ने के बाद जीत गए ना, तो यहां से अब वो पॉलिटिकल पावर की तरह इमर्ज हो जाएंगे। तो ये अगर आप देखोगे मैप में ध्यान रखना है, मैप आगे भी आपको रिलेट करना है कि अब ब्रिटिश ने भी अपनी टेरिटरी बनाना, एक्सपैंड करना स्टार्ट कर दी थी इंडिया में। With the decline of Mughal empire new rulers were emerging, ठीक। तो British territories in mid Eighteenth-Century, तो 1857 आपकी, अ, सॉरी, 1757 में बैटल ऑफ प्लासी होती है और उससे ठीक 100 साल बाद रिवॉल्ट होगा। तो ऐसे क्या है, चीजों को याद रखना आसान भी रहता है कि 100 साल पहले ही 1857 के ठीक 100 साल पहले क्या हुआ था, 1757। आप पूछते हैं ना डेट कैसे याद रखो, तो अब ये देख लो 100 साल याद रखना है बस, 100 साल तो याद रहता है ना। तो ठीक 100 साल पहले क्या हुआ था, बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, ये ध्यान रखना है आपको, जहां पे फॉर्मली पहली बार ब्रिटिश जो थे, तो पहली, मतलब इससे पहले भी लड़ाइयां लड़ी, लेकिन फॉर्मली लड़ने के बाद में उन्होंने यहां बंगाल की टेरिटरी पे कब्जा कर लिया था। कैसे किया था, क्या किया था, ये आप 8th क्लास में और पढ़ोगे, इसमें बहुत सारी डिटेल्स है, जानने पढ़ने बैठेंगे तो इसी पे एक क्लास पूरी हो जाएगी, ठीक है। ये हो गया, तो ये ध्यान रहेगा आपको। अब देखो ये हो रहा है सारी चीजें, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन धीरे धीरे जा रहा है। अब ये ट्रांसफॉर्मेशन जो हो रहा है, जो नए नए स्टेट्स फॉर्मुलेट हो रहे हैं, तो ये नए नए स्टेट्स कौन से आए, ठीक है, इन्हें एनालाइज करते हैं अगर, तो यहां पे सिंपल सी चीज क्या निकल के आएगी कि political condition in Eighteenth-Century India change quite dramatically and within relatively short span of time, ठीक है। सेवनटीन जीरो सेवेंटी, uh, 1707 जो था, मतलब जब औरंगजेब रूल कर रहा था, औरंगजेब की डेथ नहीं हुई थी, उसके पहले तक क्या है, उसके पहले तक पत्ता भी नहीं हिलता था, मतलब बहुत क्रूअल रूलर था, बहुत ज्यादा डरते थे लोग। तो क्या होता था, ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज्यादा डरते थे, कुछ रूलर्स थे हमारे जैसे मराठा रूलर्स छत्रपति शिवाजी, उन्होंने छक्के छुड़ा दिए थे औरंगजेब के, तो वो अलग चीज है, ठीक है। मैं अभी क्या बता रहा हूं आपको कि 1707 तक बहुत पावरफुल एम्पायर दिखता था मुगल एम्पायर, लेकिन आने वाले 50 सालों में, मतलब 1707 से आप 1757 तक पहुंचोगे, इतने टाइम पीरियड में बहुत कुछ बदल गया। तो ये वही लिखा गया कि पॉलिटिकल कंडीशन जो थी ना एटीन सेंचुरी में क्या होती है, बहुत तेजी से बदली और बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा बदल गई, ठीक। क्या हो गया, emergence of new political groups, नए नए पॉलिटिकल ग्रुप्स निकल के आ गए, जैसे मराठास, ब्रिटिश, अता पता नहीं था, ट्रेडर थे, ठीक है, चार रुपए का सामान खरीदते थे, पांच रुपए में बेचते थे, बस इतना काम करते थे। उन्होंने देखा कि पॉसिबिलिटी है, कैपिटलाइज कर लो, तो उन्होंने भी कब्जा कर लिया, बंगाल के ऊपर उन्होंने कब्जा कर लिया। बंगाल में इतना पैसा था, वो सारा पैसा लूट लूट के पैसे से पैसा बनाया उन्होंने। तो इस तरह से क्या है, नए ग्रुप इमर्ज होने लगे। तो जिस तरह से मैंने आपको मराठास बताया, यहां पे आप देखोगे तो ब्रिटिश हो रहे हैं, ब्रिटिश से पहले बंगाल में कौन आया था, तो बंगाल स्टेट कैसे बना, वो सब कुछ पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं उस चीज को समझ लो एक बार। आपको थीम समझ में आ गई चैप्टर की? बेसिकली इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैं आपको थीम ही बताता हूं, तो मैंने आपको थीम समझाई है। अब इस थीम को आपको क्या करना है, कनेक्ट करना है टॉपिक से। देखो what we are going to study in this chapter. सबसे पहली चीज तो crisis of the empire and later Mughals. Later Mughals किसे कहा जाता है, तो समझो जैसे ये मुगल एम्पायर है पूरा, यहां से यहां तक ये मुगल एम्पायर है, ठीक है। तो मुगल एम्पायर में क्या होता है, बाबर 1526, ठीक है, बाबर 1526 से लगा के अगर आप जैसे देखोगे तो बाबर, हुमायूं, हुमायूं के बाद में अकबर, अकबर के बाद में जैसे शाहजहां, जहांगीर, औरंगजेब। तो औरंगजेब की डेथ होती है जैसे 1707 में, 1707 ये वाला जो टाइम पीरियड रहा है, तो ये जो मुगल्स रहे हैं, ठीक है, इन्हें एक तरह से कह सकते हैं पावरफुल मुगल रूलर्स की तरह कंसीडर किया जाता था। ये पावरफुल मुगल रूलर्स हो गए। इसके बाद में, ठीक है, इसके बाद में अगर 1857, मैंने आपको बताया ना 1857 में फॉर्मली एंड कर दिया गया था मुगल एम्पायर को, तो ये 1707 से 1857 का जो टाइम पीरियड रहा है, डेट से डरना मत, ठीक है, डेट से डरना मत, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि याद ही करो, बस ये आपको एक रेफरेंस के लिए चार बार पढ़ोगे अपने आप याद हो जाएगी। ये जो टाइम पीरियड रहा, तो इसमें जो मुगल रूलर्स आए, जैसे औरंगजेब के बाद कौन आया पावर में, चलो ये होमवर्क हो गया आपका कि औरंगजेब की डेथ के बाद में कौन मुगल रूलर बना था, ठीक है। फिर वो आपस में वही भाई भाई लड़ते रहेंगे, फायदा कोई नोबल्स उठाएंगे, नए नए स्टेट इमर्ज होके आएंगे, वही सारी चीजें आप चैप्टर में पढ़ोगे आगे। तो आपका होमवर्क मैंने बता दिया आपको, औरंगजेब के बाद में कौन आया था मुगल रूलर वो बताना है, ठीक है। ये जो टाइम पीरियड रहा, इसमें जो रूलर्स आए, ठीक है, इसमें जो मुगल रूलर्स आए उन्हें क्या कहा जाता है, लेटर मुगल रूलर्स, ठीक है, लेटर मुगल रूलर्स हो गए। तो ये लेटर मुगल रूलर्स जो थे ये क्या थे, रिलेटिवली वीक हुआ करते थे, उतने स्ट्रांग नहीं रहे। तो इनके टाइम पीरियड में एम्पायर बड़ा नहीं है, डिक्रीज ही होते गया है। इस इन सारी चीजों को हम क्या पढ़ेंगे, the crisis of empire and the.
लेटर मुगल्स में, ठीक। आपको थीम और टॉपिक्स यही समझ लेना कि आगे जो पढ़ेंगे तो आगे सिर्फ झोंक लगाना है हमें, किस चीज का, फैक्ट्स और फिगर्स का। आगे आपको फैक्ट फिगर बताऊंगा और पीटी के पर्सपेक्टिव से, कॉम्पिटिटिव्स के पर्सपेक्टिव से, ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाता है ये फैक्ट्स और फिगर्स जानना। तो बहुत सारे फैक्ट्स फिगर्स मिल जाएंगे आपको यहाँ पे, ठीक है, बेफिक्र रहो। तो ये crisis of the empire and later Mughals, इसमें हम देखेंगे किस तरह से पतन होता है मुगलिया परचम का। फिर आगे क्या देखेंगे, नादिर शाह अटैक दिल्ली, ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा कि मुगल, मुगल वाला जो टाइम पीरियड रहा है, लेटर मुगल्स वाला, ठीक है, तो उस बीच में क्या होता है, बहुत सारे फॉरेन इन्वेडर्स आए, फॉरेन अटैकर्स आए। तो जिस तरह से ये खुद बाहर से आके यहाँ जम गए थे ना, तो फिर बाहर से लोग अफगान से कोई आ रहा है, कोई ईरान से आ रहा है और इनके छक्के छुड़ा देता था, ठीक है। तो नादिर शाह अटैक दिल्ली, तो उस टॉपिक में हम नादिर शाह कौन थे, क्या थे, वो सारी चीजें जो बॉक्स में दिया आपको उसे समझेंगे। फिर अगली चीज क्या है, emergence of new states. Emergence of new states में हम क्या पढ़ेंगे कि धीरे धीरे नए स्टेट्स इमर्ज हुए हैं। तो ये आपको थीम बताएगा ये वाला टॉपिक भी कि किस तरह के स्टेट्स बने हैं, तीन कैटेगरी बनेगी, वो सारा सब कुछ, ठीक है। अभी तो ट्रेलर बता रहा हूं, पिक्चर आगे पढ़ेंगे और। तो क्या है इमरजेंस ऑफ न्यू स्टेट्स। फिर उसके बाद में क्या है इमरजेंस ऑफ न्यू स्टेट्स में, जैसे एक कैटेगरी के जो स्टेट्स बन के आएंगे वो बनेंगे ओल्ड मुगल प्रोविंसेस। तो कौन कौन से स्टेट बने, हैदराबाद, अवध और बंगाल। जैसे अगर आप यहां देखोगे ना तो ये समझ में आएगा आपको क्या कि हाँ, ये हैदराबाद बनेगा, यहां अवध बनेगा, यहां बंगाल बनेगा। तो ये ऐसे हैं कि जो मुगल प्रोविंस के ही पार्ट, पूरे मुगल एम्पायर के ही पार्ट हुआ करते थे, लेकिन बाद में इंडिपेंडेंट स्टेट्स की तरह इमर्ज होके आए, ठीक है। तो ये ओल्ड मुगल प्रोविंसेस जो हैं उनके बारे में पढ़ेंगे हम तीनों के बारे में। वतन जागीर्स ऑफ राजपूत, तो मुगल एम्पायर जो पूरा था, जिसमें ऐसा कहा जाता है कि एक पिलर रहे थे मुगल एम्पायर में राजपूत, जिन्होंने कह सकते हैं कि मुगल एम्पायर को, जैसे मानसिंह के बारे में आपने चैप्टर फोर में पढ़ा था, ठीक है, राजा मानसिंह के बारे में, तो ये लोग भी अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट करने लगते हैं। वतन जागीर्स ऑफ राजपूत, इस टॉपिक में हम देखेंगे उनके बारे में कुछ। फिर क्या होगा, सीजिंग इंडिपेंडेंस। अब कुछ ऐसे भी रूलर्स रहे, कुछ ऐसे भी स्टेट्स बने हैं मिड एटीन सेंचुरी में या फिर एटीन सेंचुरी के आसपास, जिन्होंने लड़ के अपनी आजादी ले ली, उस मुगल एम्पायर से वो बाहर निकल आए। तो उसमें जैसे सिख के बारे में पढ़ेंगे हम, सिख रूलर्स, ठीक है, मराठास के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से मराठास ने छठी का दूध पिला दिया था किसको, मुगल रूलर्स को, जो लेटर मुगल रूलर्स रहे थे, और उनसे किस तरह से अपनी इंडिपेंडेंस असर्ट कर ली थी। फिर जाट्स के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है, तो जाट रूलर्स जो रहे, ठीक है, कहां पे, तो मेनली नदर्न इंडिया की अगर बात करेंगे तो उन्हें भी समझेंगे हम। तो ये क्या है, ये जो मैंने आपको सारे बताए, हैदराबाद, अवध, बंगाल, राजस्थान में जो वतन जागीर मिली राजपूत को, वतन जागीर क्या है वो भी बताऊंगा मैं आपको। फिर उसके बाद में सिख, मराठा और जाट्स, तो इन सारे स्टेट्स को या फिर इन सारे रूलर्स को आप देखोगे ना, तो ये चैप्टर से रिलेट करना एटीन सेंचुरी पॉलिटिकल फॉर्मेशन। तो ये पॉलिटिकल फॉर्मेशन हुआ एटीन सेंचुरी में, जहां एटीन सेंचुरी की स्टार्टिंग में पूरे देश में मुगलिया परचम लहरा रहा था। एटीन सेंचुरी खत्म होते होते मुगलिया परचम, मुगलिया परचम जो है वो तो चले ही गया, उसी के साथ साथ में क्या है, इन रूलर्स के अलावा और भी आ जाएंगे गोरे लोग। कौन गोरे लोग? यानी ब्रिटिश, तो ब्रिटिश रूल भी आ जाएगा। वो आप यहां पे पढ़ोगे नहीं, थोड़ा थोड़ा सा रेफरेंस देते जाएंगे हम आपको, लेकिन वो ब्रिटिश के बारे में फिर पूरी की पूरी हिस्ट्री है, एक कॉलोनियल हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री, उसे हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, मतलब एट्थ क्लास में आप पढ़ोगे, ठीक है। पढ़ा चुका हूं वैसे मैं, तो आप देखना चाहें तो वो वीडियो लेक्चर्स वहां से कनेक्ट कर सकते हो। आया ना समझ में सब कुछ? तो बेसिकली ये हमने यहाँ पे माला बनाई है, सारे मोतियों को एक साथ पिरो दिया है। अब आपको आगे सब्सिक्वेंटली एक एक टॉपिक खोलते जाना है, एक एक टॉपिक को समझते जाना है, पढ़ते जाना है। क्लियर है? किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। एक बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर था, मैंने आपको चैप्टर की आत्मा समझा दी है, ठीक है, सोल बता दिए कि क्या एसेंस है चैप्टर का, वो समझा दिया है। नेक्स्ट वीडियो से हम कनेक्ट करेंगे Magnet Brains पे इसी तरह से, इसी तरह से बिल्कुल, हाँ, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में, और सारे video lectures free of cost available है। क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक ये सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, है ना मजेदार बात। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.